तो इस वक्क की बड़ी खबर ये है कि एंडिये की बैटक खतम हो चुकी है और उसके बाद से संभावनाएं हैं कि जल से जल नरेंद्र मोदी जो है सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं प्रदान मंत्री के आवास पर इंडिये की बैटक बुलाई थी नितीश कुमार चंदरबाव बुनाइडू जितने भी घटक दल थे सब लोग बैटे हैं करीब एक घंटा बाची चली है और अब ये तैह हो गया है कि आज ही हो सकता है कि राश्पती के पास प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी भूत पूर्व हैं फिलाल इंडिये की तरफ से जाएंगे और सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे जितने भी सहीयोगी दल थे हो चाहे तेजस्वी चिराग पासवान हो और छोटे से छोटे जैसे एकनाच शिंदे हो एंजीपी से अजीत पवार हो ये सब लोग आये थे प्रदान मंत्री के आवास पर बैठक हुई है और अब सरकार बनाने का दावा पेश होगा देखे एक दूसरी तरह बिपक्ष भी आज शाम को 6 बजे बैठक कर रहा है तो एक जरूरी चीज यह है कि बिपक्ष के पास नंबर नहीं है नंबर ऐसे नहीं है कि देखो पूरा इंडिया गठवंदन भी जोड लोगे आप तो भी वो जोड के 234 हैं उनसे ज़्यादा अकेले बीजे क्योंकि इस बैठक के बाद ये चीज तैय हो गई कि नितीश कुमार हो या चंदरबाबु नाइडू ये दोनों ही बारगे नहीं हुए मतलब इंडिया गठवंदन मैनेज नहीं कर सका और चंदरबाबु नाइडू तो कल रात से ही ट्वीट लगातार प्रधान मंतरी अमि केंद्र मोडी के चेहरे पर ही लड़ रहे थे कि हम लोग इनके सपोर्ट से सरकार बनाएंगे केंद्र में मजबूत सरकार रहेगी और हम आ जाएंगे तो अब चंदरबाबू नाइडू का समय है कि वो कुनों ने साफ कह दिया कि हम अगले 5 साल रहने वाले हैं और ये कर देने के लिए एंडिये चाहेगा कि जल्दी से जल्दी राश्पती के पास जो है सरकार बनाने का दावा पेश हो और ऐसा भी हो सकता है कि अब प्रधान मंतरी राश्पती भहुन में शपत भी ले लेंगे मंतराले को लेकर क्या जानकारी आ रही है कि मतलब नितीश कुमार ग्री मंतराले की मांग रख सकते हैं ऐसा या अभी रख चुके होंगे इस तरह की कोई बात हुई होगी कि भई पहले हम लोग सरकार बनाने का दावा पेश करते हैं उसके बाद तो देखिए गटवंधन की सरकार है तो सभी पॉलिटिकल पार्टियों की अपनी मांग होगी अपनी उमीद होगी ये होता है गटवंधन की सरकार में तो ये लेकिन पहले सरकार पर ही बात होगी मंत लोग ये कह रहे हैं कि नितिश कुमार पल्टी कुमार हैं पलड़ जाएंगे उलड़ जाएंगे मैं आपसे कह रहा हूं समाजवादी पार्टी अगर यूपी में टूट गई तो ममता बेनर जी बंगाल में से कह रही है कि मैंने राहुल गांधी को मैसेज किया उसने कोई जवाब ही नहीं दिया तो अगर ममता ये कह रही हैं दूसरा उद्धव ठाकरे का आप जिकर कर रहे हो उद्धव ठाकरे बैठक में नहीं आ रहे हैं उन्होंने अब उनको भेजा है संजरा और रवी राणा ने अभी दावा भी किया था कि उद्धव 15 दिन के तो आप ज़से सोचोगे अगर इंडिया गडवन्दन या कॉंग्रेस ये सोचेगी कि इस तरफ तोड़ फोड मचाएं तो तोड़ फोड उधर करना ज्यादा आसान है इसलिए क्यूंकि वहां कॉंग्रेस के पास कोई बड़ा नंबर नहीं है 99 है बीजेपी से तीन मुना क तो इसलिए उधर संकट ज्यादा बड़ा है और समस्दारी की बात क्या है चंद्रवाबू नाइडू ने बहुत बाड़ केंदर में सरकारों को देखा है अटल विहारी बाजपई के सरकार में सही होगी भी और पहले भी 2014 में भी तो सही होगी थे मुदी के साथ तो उन्हो को पता है कि इस वाली सरकार में अस्थाहित तो होगा जो होगा पांट साल के लिए होगा वहां पर पार्टनर्स जादा हों दूसरी तरफ वहां तो सब के सब प्रधानमंतरी के उमिद्वार हैं लड़ाई वहां मंतराले की या प्रधानमंतरी पत के पोस्टर्स भी लग ग तरह से बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं उस बनिश्पत इधर कम है ना इधर लड़ाई सरकार बनानी की कम है 240 अकेले बीजेपी के लगभग बराबर तो किसी के पास भी नहीं है ना जबकि उधर ऐसा देख रहे हैं कि आपने खुदी बताया माया बती हुई या समाजवा इस मिलेगा क्या वह प्रधानमंतरी अगर कहेंगे जी प्रधानमंतरी बन जाओ तो वहां हर साल 6 महिने में एक नया प्रधानमंतरी बनेगा यह उनके समझ में नहीं आता है तो इसलिए और देश के लिए बड़े पॉलिटीशन से इसलिया से सोचते ही होंगे इसलिए हमारा और हमारा भी मानना है कि और जो पेच फसा हुआ है वो भी जल्दी खुल जाएगा कि किसको कौन सा मंतराले मिलने वाला है और ऐसा जानकारों का भी दावा है कि कुछ प्लान भी जरूर बीजेपी ने तयार करके रखा होगा